तो चलिए फ्रेंड, आज आपके लिए एक और लेटेस्ट govt job लेके आए हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। अगर आप कंप्यूटर से संबंधित जानकारी रखते हैं और आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो आपको हम डेली इस वीक कंटिन्यू बहुत सारी जॉब्स आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो यहाँ पे आप देख लीजिए, सारी वीडियोस के लिंक यहाँ पे अवेलेबल हैं। और इसी तरह से जो भी हमारे पास जॉब आती जाएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से बनाते जाएंगे, क्योंकि इस समय आपके अभी कोई भी एग्जाम नहीं लगे हुए हैं, आपके रिजल्ट भी पेंडिंग है, तो बच्चे जो हैं क्लास ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, जिस कारण से मैं उनको जॉब प्रोवाइड कर रहा हूँ जिससे कि वो कम से कम जॉब अप्लाई कर सकें। तो आज की जो जॉब हम लेके आए हैं आपके लिए कुछ इस प्रकार से है, जो कि है आप advertisement for the post of stenographer group C in employ employees provide fund organisation में, ठीक है। तो दो हैं, एक आपकी स्टेनोग्राफर की है, दूसरी आपके पास है सोशल सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट की, ठीक है। तो दो पोस्ट अवेलेबल हैं और दोनों में जो क्वालिफिकेशन है वो लगभग सभी बच्चों के पास होगी, जिस कारण से मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। तो एक एक मैं दिखा देता हूँ। इसको अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको जाना है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड में, इसका शॉर्ट नाम है EPFO department है, इसमें आपकी वैकेंसी है। तो एक यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो फॉर्म ओपन है ये आपका सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए है और ये वाला जो फॉर्म है वो Stenographer Group C के लिए। तो एक एक देख लेते हैं, पहले स्टेनोग्राफर का देख लेते हैं क्या क्वालिफिकेशन है, क्या चीज़ें मांगी गई हैं। तो फॉर्म तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, यहाँ पे आप देख लीजिए। तो सबसे पहले पोस्ट है Stenographer Group C, level four के अनुसार पेमेंट जो इसमें सैलरी आपको मिलेगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ, ठीक है। ऑनलाइन इसकी जो डेट है सत्ताईस मार्च से स्टार्ट हुई है, छब्बीस अप्रैल तक आपकी चलेगी। और नेम ऑफ द पोस्ट यहाँ पे स्टेनोग्राफर सी है। एस टी एस टी के जो भी कैंडिडेट है उनके लिए कोई भी फीस नहीं लगेगी और अदर कैटेगरी के लिए सात सौ रुपये फीस इसमें लगेगी, ठीक है। और ड्यूरेशन ऑफ करेक्शन के लिए भी आपकी जो डेट है वो सत्ताईस से अट्ठाईस अप्रैल के बीच रखी गई है। दो दिन का टाइम आपको दिया जाएगा करेक्शन के लिए। और यहाँ पे देख लीजिए क्या दिया गया है, डाउनलोड एडमिट कार्ड ओनली, ये वेबसाइट का लिंक है requirement dot N T A dot dot N I C dot in या फिर ई पी एफ ओ की वेबसाइट जो मैंने आपको दिखाई यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। टू बी अनाउंस लेटर आपको अभी बाद में पब्लिश किया जाएगा, कब आपका एडमिट कार्ड आएगा इसमें डेट नहीं दी गई है, ठीक है। डिस्प्ले दी प्रोविजनल आंसर की जो भी है आपको वेबसाइट पे दी जाएगी, डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट भी आपको वेबसाइट पे पब्लिश किया जाएगा। स्कीम ऑफ एग्जाम, एग्जाम किस माध्यम से होगा, तो पहला है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, जो कि सीबीटी एग्जाम जिसको बोलते हैं, जो कि फेज़ वन में होगा आपका, ठीक है। उसके बाद फिर आपको सेकंड में शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा कैंडिडेट को, और उनके लिए फिर आपके लिए स्किल टेस्ट का प्रावधान है। यहाँ पे स्किल टेस्ट आपको देना पड़ेगा, जो कि है आपका dictation ten minute at the rate of eight word per minute आपके टाइप होने चाहिए। और जो भी होगा कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होगा यहाँ पे, ठीक है, जो कि typing test होता है बेसिकली। और ट्रांसक्रिप्ट में फिफ्टी मिनट आपको दिया जाएगा इंग्लिश के लिए और सिक्सटी फाइव मिनट दिया जाएगा हिंदी के लिए। ओनली ऑन कंप्यूटर पे आपको दोनों करना होगा। तो कंप्यूटर पे टाइपिंग आपको प्रैक्टिस करनी है खाली, बाकी तो लगभग आप इसको कर ही लेंगे। तो इसमें क्वालिफिकेशन कितनी है और वैकेंसीज कितनी है ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो 185 यहाँ पे टोटल आपको वैकेंसी दिखाई दे रही होंगी, ठीक है। और इसमें एज में आपको छूट वगैरह जो मिलती है वो तो आपको मिल ही जाएगी। और आ जाते हैं नीचे, हाँ इसमें देखिए क्वालिफिकेशन जो रखी गई है कुछ इस प्रकार से है, बहुत ही सिंपल सी क्वालिफिकेशन है। बारहवीं पास जो भी बच्चे हैं किसी भी बोर्ड से अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और स्किल टेस्ट के लिए आपको स्टेनोग्राफर में जो कंप्यूटर पे ही स्टेनोग्राफर की भी टाइपिंग होने लगी है शॉर्ट, तो वो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। वो आप घर पे भी कर सकते हैं या फिर किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं। तो बारहवीं पास होना चाहिए और ये टाइपिंग स्पीड आपको इतनी आनी चाहिए। तो दोनों के प्रैक्टिस आप अभी से स्टार्ट कर देंगे तो आपका ईजिली हो जाएगा। एज इसमें जो रखी गई है अट्ठारह से सत्ताईस, अट्ठारह से सत्ताईस लोग, और एससी वालों के लिए पाँच साल की छूट है, ओबीसी के लिए तीन साल की छूट यहाँ पे दी गई है, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, बस यही है, बाकी तो सारी चीज़ें इसमें दी होंगी, रिजर्वेशन वगैरह बेकार की चीज़ें जो कि आपके मतलब की इसमें नहीं होगी, ठीक है। हाँ ये देख लीजिए, इसका जो है फेज़ वन का जो एग्जामिनेशन है वो कुछ इस प्रकार से होगा, जिसमें कि आपका जनरल एप्टीट्यूड के 200 क्वेश्चन आएंगे, 200 नंबर के आएंगे, 50 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस है इंक्लूडिंग कंप्यूटर के। देखिए कंप्यूटर के क्वेश्चन भी इसमें 50 में इंक्लूड, यानी कि 10 से 15 क्वेश्चन आपको कंप्यूटर के भी देखने को मिलने वाले हैं। उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रहेंशन है सौ नंबर सौ नंबर की, तो टोटल आपका 200 नंबर का नंबर ऑफ क्वेश्चन हो जाएंगे और 800 नंबर का आपका एग्जाम होगा, दो घंटे दस मिनट का एग्जाम, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये है पूरा पैटर्न इसमें दिया गया। इसकी आप लोग अगर तैयारी कर रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं कर रहे हैं तो अभी से स्टार्ट कर दीजिए। पूरा इसमें सिलेबस आपका दिया गया है, ठीक है, और कुछ नहीं है, बाकी सिंपल है आपका। ये जो जो डिपार्टमेंट है वहाँ जहाँ जहाँ ज्वाइनिंग होती है वो सब दिया गया है इसमें। दूसरा जो है हमारे पास है सिक्योरिटी असिस्टेंट की, इसको भी देख लेते हैं। तो सिक्योरिटी असिस्टेंट पे आ जाते हैं। डेट इसमें भी सेम है, ठीक है। डेट 27 मार्च से 26 अप्रैल तक फॉर्म अप्लाई करना है। सात सौ रुपये इसमें भी फीस है, बाकी सब कुछ सेम है। और पोस्ट इसमें आपकी ज़्यादा है, ठीक है, पोस्ट इसमें जो ज़्यादा है वो भी मैं आपको लास्ट में बता दूंगा पोस्ट दोनों में मिला कितनी है, ठीक है। और इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो नोट कर लीजिए आप। Must possesses the bachelor degree, bachelor degree आपके पास हो, यानी कि बीए हो सकता है रेगुलर या प्राइवेट से, बीकॉम हो सकता है रेगुलर प्राइवेट से, बीसीए हो सकता है, ठीक है, और बीई हो सकता है, कोई भी डिग्री हो, बैचलर डिग्री आपके पास हो, और कितने भी परसेंट हो कोई मैटर नहीं है, बस पास की होनी चाहिए, यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। और टाइपिंग स्पीड जो इसमें मांगी तीस word per minute in English में मांगी गई है और तीस वर्ड हिंदी में मांगी गई है। तो पैंतीस और तीस ये टाइपिंग करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है, घर पे बस आपका प्रैक्टिस है, कंप्यूटर पे आपको करना है डेटा एंट्री तरीके।
ठीक है, बस इतना ही इतना ही आपको इसमें करना है। ग्रेजुएशन आपके पास हो और आपको इंग्लिश हिंदी की typing आती हो, बस आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी आपको पेपर निकालना है इसमें। एज इसमें अट्ठारह सत्ताईस इसमें मांगी गई है, ठीक है, सिंपल सा है। तो जहाँ जहाँ कंप्यूटर की डिमांड होगी वो वैकेंसीज मैं आपको लेके आता रहूँगा चैनल पे और आपको बताता रहूँगा, जिससे कि आप लोग इसको अप्लाई कर सकें। सेम इसमें भी ये देखिए, इसका पैटर्न थोड़ा सा अलग है। इसमें जनरल एप्टीट्यूड, जनरल नॉलेज, ठीक है, और general awareness, quantity quantity quantitative ability और आपका जनरल इंग्लिश एंड कंप्रहेंशन और कंप्यूटर लिटरेसी के भी देखिए यहाँ पे क्वेश्चन, यानी कि ट्रिपल सी के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। ट्रिपल सी स्तर के दस क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो देखिए दस नंबर तो आपको यहाँ से पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए ये वैकेंसीज आपके लिए मैं बनाता हूँ कि आप इसको अप्लाई करें, क्योंकि इसमें कंप्यूटर की डिमांड होती है। सेम इसमें भी ये आपका है, पहले मेन एग्जाम आपको क्रॉस करना पड़ेगा, फिर आपका स्किल टेस्ट होगा, ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो ये है अप्लाई करने का लिंक यहाँ पे दिया गया है। ये जैसे कि स्टेनोग्राफर का है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है न्यू रजिस्टर पे जाके, न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करें और इस प्रकार से इंस्ट्रक्शन आएगा आपके सामने और इस पर टिक करें। और इसमें आपको कोई सर्टिफिकेट नहीं लगना है, ठीक है, O level, B level, triple C कोई सर्टिफिकेट नहीं लगना है। हाँ, अगर नीचे एक्सपीरियंस का कॉलम होगा एप्लीकेशन फॉर्म में तो वहाँ पे आप लिख सकते हैं कि आप ट्रिपल सी पास हैं, ओ लेवल पास हैं या ए लेवल पास हैं, वो आप लिख देंगे तो ऐसे एक्सपीरियंस आपका काउंट हो जाएगा। उसका कोई बेनिफिट नहीं है, आपको अलग से नंबर नहीं मिलेंगे, लेकिन आप लगा सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। तो ये फॉर्म को आपको फिलअप करना है, आगे का प्रोसेस करना है, पेमेंट करना है और आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। और अपनी तैयारी करें। और ये पे और इसका सिलेबस मैंने आपको दिखाई दिया और बस सिंपल सा यही है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. और इसका लिंक मैं जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं।